पूद है क्या पेपर केंसिल होगा ये बहुत बड़ा टेंशन है क्योंकि जिन विध्यारतियों का मेहनत के दम पे सेलेक्शन हुआ है वो इस बात को लेकर चिंती थे कि सर पेपर केंसिल तो नहीं होगा क्योंकि सभी केंसिल करने की मांग कर रहे है तो एक तो ये भी पर बात बताने जा रहा हूं और आप मेंसे इसको सुनके कई लोग घवराएंगे, कई लोग फिर मुझे संदेह करेंगे, मैं आपको बता रहा हूं, टॉप 10 मेंसे एक बच्चे से मेरी बात हुई है, मैं अभी उसका नाम नहीं बताऊंगा, आपको उसके वारे में कुछ नह नहीं है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, क्योंकि ये आप बीती है, एक लड़का उसमें से एसा है, जिसने जैनुइन मेहनत करके सेलेक्शन लिया है, लेकिन आज वो बहुत ज़्यादा मानसीक रूप से परेशान है, क्यों? क्योंकि वो होता है ना कि गेहूं के साथ गुन भी पीसता है, अगर दस में से मान लीजिए आठ फरजी तरीके से टॉपर है, उन दो की कोई गलती नहीं है, जिननोंने मेहनत करी है, हो सकता है कि उन्होंने ना 180 आयों, 170 आयों, लेकिन ठीक ठाक नमबर लाया है, उसने जगा बनाई है, वो ब्यक्ति मानसीक रूप स परेशान हो चुका है, इतना ज़्यादा उसको लोग परेशान कर रहे हैं, इतना ज़्यादा जो है उसका नाम उड़ाया जा रहा है, तो उसने मुझसे बात करी, फोन पर वेक्ति रोया है मेरे सामने, उसने बताए कि सर, आप मेरा इंटर्व्यू ले लीजिए, आप मेरा सारे स्टूडेंट्स हैं क्योंकि जब ये सारा आंदोलन और सारा फरजी बाड़ा और सारी चीजें हुई इसमें बो लोग बहुत जादा घवरा गए जिन्होंने मेहनत करके सिलेक्शन लिया है तो मैं और बाकी मेरी जो सिक्षकों के साथ बात हुई जैसे गुपाल सर है उन हम नहीं चाहते कि re-exam हो क्योंकि मान लेते एक बार के लिए कि 1500 या जितने भी बच्चे जिन्होंने और अभी एक अनुमान है ये तो कोई भी निसकर्शम जाज के बाद ही पता लगा पाएंगे कि आखिर में हुआ क्या है कितने लोगों ने फरजी तरीके से जो हुई और आगे आने वाली परिक्चाओं में ऐसा कभी कुछ नहीं हो हम ये चाहते हैं यही पर्मानिंट सॉल्यूशन है आप विश्वास करिए रद करना इसका सॉल्यूशन नहीं है CBI इस तर की जाच होनी चाहिए एक प्रॉपर कमेटी बननी चाहिए क्योंकि व्यापम का नाम पहले भी बदनाम था नाम बदल दिया काम अभी तक नहीं बदला तीसरी बार नाम बदला है लेकिन काम आज भी वही चल रहा है और हम चाहते हैं कि यह जड़ से यह जो सिस्ट प्रॉपर करी है उसकी क्या गलती नहीं है जिनों ने गलत तरीके से इसमें एंट्री ली है उनकी गलती है उनको प्लस एंट्री कराने वाले को सजा इसमें मिलनी चाहिए यह हमारी मांग यहां पर रहने वाली है ठीक है पेपर रद्ध होने कि मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ मेरे साथ साथ गोपाल सर भी उनका भी सपस्ट है तर पेपर रद्ध नहीं होगा जाज करवाएंगे उसके लिए जो बनेगा वो हम करेंगे ठ सब महनत करेंगे आपके लिए लड़ेंगे और रिजल्ट भी इसका 100% मिलेगा और जो हमारा उद्धेश है उसके लिए निश्चित रूप से काम करेंगे बहुत सारे स्टुडेंट्स जिनका कॉंस्टेवल को लेके बहुत अच्छा मन लगा हुआ था वो एकदम लग गए पांसिक रूप से हम बहुत ज्यादा परिशान हो रहे हैं आपका बहुत सारा धन्यवाद जो आपने सुना क्योंकि बहुत बड़ी बात है इतना पूरा सुना और इसके बाद भी अगर कोई एसी चीज है जो आपको लगी कि मैंने कुछ गलत का हो कमेंट में आपका क्या राय है आपकी कमेंट का मुझे बहुत सारा इंतजार रहेगा इस वीडियो को यहीं करते हैं बाकी जानकरी में समय समय पर आपको देते रहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद